पांच दिवसिये इस चहक प्रसिक्षन में आज पांचमा दिन समापन के बीच हम लोग पांच दिन से यहां प्रसिक्षन प्राप्त कर रहे हैं इसमें सभी प्रसिक्षकों द्वारा आनंद वाई बातावरन में बिभिन बिंदूओं पर परकाश डाला गया जैसे निपूर्ण, FLN, ये फॉर्मेटिव, समेटिव, BSA, इत्यादी बिंदूओं पर परकाश डाला गया पांच दिनों से हम इस प्रसिक्षन में प्रसिक्षन ले रहे हैं बहुत ही अच्छा लग रहा है समापन के दिन यदि इन सारी बिंदूओं को अपने बिद्याले में हम लागू करते हैं तो बच्चे आसानी से इसको समझ सकते हैं और उनमें सारीरिक विकास, मांजिक विकास, भासा विकास, इत्यादी हो सकता है हम भी अपने बिद्याले में इस बात को इस प्रसिक्षन के मध्यम से प्राप्त हुए ग्यान को बच्चों पर लागू करेंगे और उनको बताएंगे उनका विकास हो दानियो कि बच्चे इस स्कूल से उन रूप से जुड़ेंगे और अपना योगदान देंगे बच्चे इस काईकरम से बहुत ही अनन्दाइक महोर महसूस करेंगे और पहले की अप्यक्षा इस स्कूल से ज्यादा जून पाएंगे कि विवेक कुमार संतोष नफ्ष जित बात्मित के ज्यालाय महादरिव रूल बाटना बढ़ एक सत्य जाहिद से काई सिक्षब हूँ मैं आज यहां पांच दिवस्य प्रसिक्षन जो लागू हुआ था जो यहां करिहारा में किया गया इसमें भाग लिया और यहां चहक के बारे में एफलेन के माध्यन से चहक के बारे में और निपुल बिहार के बारे में जो समझाया गया बताया गया इससे पहले अबगत नहीं था जो हैं आकर के जो समझे बहुत अच्छा लगा और इसको बताने में इसको समझाने में और हम अपने विद्याने में जाकर के नए बच्च पाइं जिस्समें अनील वावु के दौरा आपकताई जूड़ी ते दौरा मारी में प्राज़ू अपने चोटे बच्छों को एफरेन के बारे में ट्रीक से संखार है। कि अपने भारत से चाहक के परशिक्षन में हम लोग ने पांच दिनों तक भाग लिया। और इसमें नव परवेश, परवेशित बच्चे जो परतम वर्द में आये हैं। उनको स्कूल से जोड़े रखने और जोड़े रहने में ये चाहक परशिक्षन काफी महिदगार सावित्य होगा। और इसके विवन पहलों को सभी ये टीम थी परशिक्षन की टीम ये अमनों को काफी अच्छे दंग से संजाए और परशिक्षित किये और हम उम्मीद करते हैं कि हम जब स्कूल में जाएंगे तो इसको अच्छे दंग से अबलाइख करेंगे। है कि मोड्यूल च्वहक के परशिक्षन में मैंने भाग लिया आज पांचमे दिन अंतिम सत्र में अध। यहां से परशिक्षन लेने के बाद मैं अपने आप शक्षम हो पा रहा हूँ कि जब मैं बिद्याले लोट कर जाओंगा तो पर्थम का अच्छा के बच्चों के साथ गतिविधी पुर्वत किस तरह पढ़ाना है किस तरह उनको बिद्याले से जोड़ना है मैं जोड़ पाऊ इसके लिए मैं उनका सदा आभारी रहूँगा घंडवाद गया पुट करता है कि बहुत है कि इसमें बच्चों को भासा भी कास और संख्या नहीं संब्दी जनकारी देगें तुन भारत कि बारे में समझाया गया है और एफेनन के बारे में भी समझाया गया है इसका उद्देश जहचा कार्शक्रम का उद्देश है बच्चों कछा एक के बच्चों को इसकूल से जोड़ने हुए बच्चा एक के बच्चों को इसकूल से जोड़ते हुए कछा तीन तक के बच् और संख्या ज्ञान का विकास हो जाना चेंगे यहां तक्षोसिश करूं भी अपने इसकूल में इसकार्शक्रम को सफ़ बनाने के लिए अपना व्यक्तान को हुए